अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome back to my YouTube channel. जैसे कि आप सब जानते हैं, INDIA SE SAUDI अब DIRECT FLIGHTS open हो चुकी है, सारी पाबंदियां हट चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो जिनको भी INDIA SE SAUDI DIRECT FLIGHTS को लेकर कंफ्यूजन है, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि उन सारे कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आप मेरी इस वीडियो को पूरी तरह देखिए। उसके बाद मैं आप लोगों को हमारे जो पैकेजेस है INDIA SE SAUDI DIRECT FLIGHT वालों के लिए वो भी बताऊंगा, और किन किन लोगों को किन किन जगह से कैसा कैसा जाना है वो भी बताऊंगा कि किसका कैसा क्राइटेरिया है और कौन से क्राइटेरिया में आप फिट होते हो। तो पहले तो मैं आपको बता दूं कि तीन बातों के बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। पहली ये कि सबसे बड़ी गुड न्यूज़ है कि जिनकी भी छुट्टी 30 नवंबर तक एक्सपायर थी, अल्हम्दुलिल्लाह उन सब की छुट्टी जवाज़ात ने शाही ऐलान करके 31 जनवरी 2022 साल 2022 ईयर 2022 तक बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। It's a huge announcement हुकूमत की तरफ से हुआ है और इंशाअल्लाह कुछ ही वक्त में, कुछ ही पल में अगर आप अपनी छुट्टी चेक करोगे ऑनलाइन तो वो बढ़ेगी। अब ऐलान हुआ है, थोड़े वक्त में बढ़ना शुरू होगी। दूसरी गुड न्यूज़ ये है, जिनको उम्रा पर जाना है, जो उम्रा की ज़ियारत के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, आप सब जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह इतने सालों से हमने उम्रा और हज की इंडस्ट्री को सर्व किया है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जिनको भी उम्रा को जाना है उनके लिए गुड न्यूज़ ये आई है कि अब जो भी उम्रा वीज़ा पर जाएगा उनको Quarantine होने की ज़रूरत सऊदी में नहीं है, यानी वो INDIA SE SAUDI डायरेक्ट जा सकते हैं। अब इसकी पूरी क्लैरिटी आना बाकी है क्योंकि इंडिया का सिस्टम अभी तक एक्टिव नहीं हुआ है वीज़ा के लिए। जब वो होगा हम पैकेजेस और वीज़ा का सारा क्राइटेरिया भी बताएंगे इंशाल्लाह। और ये जो उम्रा का Quarantine का प्रोसीजर है ये दो लोगों के लिए होगा। पहले वो जिन्होंने किंगडम सऊदी से की अप्रूव्ड वैक्सीन लिस्ट से अगर वैक्सीन ली है, फॉर एग्जांपल ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका और Moderna, Johnson and Johnson, Sinopharm. India के लिए बात करें तो इंडिया में कोविशील्ड चलती है जो एस्ट्राजेनेका की ऑल्टरनेट है, जो अल्हम्दुलिल्लाह अप्रूव्ड है। तो आप अगर कोविशील्ड लिए हो और आप उम्रा वीज़ा पर जाओगे तो इंशाल्लाह आपको Quarantine होने की ज़रूरत नहीं है। मगर आप कोवैक्सीन लोगे, क्योंकि कोवैक्सीन डब्ल्यू एच ओ अप्रूव्ड है, तो जिन्होंने डब्ल्यू एच ओ से अप्रूव्ड वैक्सीन ली है उनको 3 दिन Quarantine सऊदी एंटर करके होना ही होगा। ये उम्रा वालों के लिए मैं बात कर रहा हूँ जब उम्रा शुरू होगा इंशाल्लाह। और जिन्होंने सऊदी अप्रूव्ड वैक्सीन ली है जैसे कि कोविशील्ड, उनको सऊदी एंटर करके कोई भी Quarantine करने की जरूरत नहीं है। यह मिनिस्ट्री ऑफ हज की तरफ से प्रोटोकॉल आया है, जिसका रेफरेंस भी मैं इंशाल्लाह इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में बता दूंगा। और तीसरी बात ये है कि कौन कौन DIRECT FLIGHT से जा सकता है। पहले तो वो लोग जो INDIA SE SAUDI जाने के लिए सऊदी से दो डोज लिए हैं, वो जब INDIA SE SAUDI जाएंगे और उन्होंने दो डोज सऊदी से ले चुके हैं और इंडिया आए हैं, अब INDIA SE SAUDI जाना है, तो उनको सऊदी एंटर करके इंस्टीट्यूशनल Quarantine करने की ज़रूरत नहीं है। ये पहली कैटेगरी। दूसरी कैटेगरी वो है जिन्होंने सऊदी से एक डोज ली है और इंडिया आए, अब INDIA SE SAUDI जाना चाहते हैं, उनको सऊदी एंटर करके थ्री डेज, तीन दिन इंस्टीट्यूशनल Quarantine करना है। और तीसरी कैटेगरी वो है जो लोग या तो एक डोज लिए हो इंडिया में, या दो डोज लिए हो, या एक भी डोज नहीं लिए हो, यानी इंडिया से कोई भी फुल्ली वैक्सीनेटेड हो या अनवैक्सीनेटेड हो, उनको पांच दिन इंस्टीट्यूशनल Quarantine करना लाजिम है। ये तीन टाइप की कैटेगरी है। तो अब मैं पैकेजेस बता देता हूं कि हमारे पास जो फ्लाइट्स है जिनको जाना है दिल्ली से RIYADH, दिल्ली से Dammam, बॉम्बे से RIYADH, तो अल्हम्दुलिल्लाह हर डेट्स में दिसंबर की फर्स्ट से सेकंड वीक में हमारे पास ऑप्शंस है। और इसमें पैकेज जो रहेगा 85,000 का जो Dammam का रहेगा वो फिलहाल Dammam का दिल्ली से है, जो वाया फ्लाइट रहेगा। अब इसमें कौन-कौन जा सकता है ये DIRECT FLIGHTS में? पहले तो आपकी फैमिली वीज़ा हो या आपकी नई वीज़ा हो या आपका iqama re entry हो, कोई भी सऊदी के वैलिड वीज़ा वाले जा सकते हैं जैसा पहले जाते थे। अब पैकेजेस मैं आपको बता रहा हूँ जो, उसमें अगर आप इंडिया से वैक्सीनेटेड हो, फॉर एग्जाम्पल आपने दो कोविशील्ड के डोज लिए हो या आपने एक कोविशील्ड का डोज लिया है, अब आप एक डोज लो या दो डोज लो या एक भी डोज मत लो, आप जब सऊदी की फ्लाइट बुकिंग हमसे करोगे तो हम आपको टिकट देंगे INDIA SE SAUDI की और उसके साथ पांच दिन इंस्टीट्यूशनल Quarantine PKG देंगे। उसमें जब आप सऊदी एंटर करोगे तो आपका पिकअप होगा एयरपोर्ट से और होटल में ड्रॉप होगा, वो होटल जो एयरलाइन वाले देंगे। वो होटल में आपका पहला दिन पीसीआर होगा, पांच दिन आपका स्टे होगा जिसमें तीन टाइम का मील होगा और पांच दिन बाद एक आपका आखिरी पीसीआर टेस्ट होगा। उसके बाद आप फारिग हो इंस्टीट्यूशनल Quarantine से और फिर आप सऊदी नॉर्मली लोकली आप कहीं भी जा सकते हो। तो ये सारे पैकेजेस है और हाईलाइट्स है। और जिनको भी बुकिंग करवानी दिए गए नंबर आप कॉल कर सकते हैं, हमारी Office Visit कर सकते हैं या व्हाट्सएप पे अपने पासपोर्ट कॉपी दे सकते हैं और आप बता सकते हो कि तीनों में से कौन सी क्राइटेरिया में आप फिट होते हो। पहली क्राइटेरिया वो जिन्होंने सऊदी से दो डोज लिए हैं वो सिर्फ टिकट ले सकते हैं, उनको पांच दिन इंस्टीट्यूशनल Quarantine की जरूरत नहीं है। दूसरी कैटेगरी वो जिन्होंने सऊदी से एक डोज लिए है उनको तीन दिन इंस्टीट्यूशनल Quarantine लेना पड़ेगा। और तीसरी कैटेगरी वो जो इंडिया में चाहे दो डोज लिए हो या एक डोज लिए हो या कोई भी डोज नहीं लिया हो, उनको टिकट के साथ पांच दिन इंस्टीट्यूशनल Quarantine का पूरा पैकेज लेना लाजिम है। तो बहुत ही क्लियर है, बहुत ही सिंपल है, इसमें कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है। फिर भी अगर आपको डाउट्स है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन डाल सकते हैं, हम इंशाल्लाह हमारी टीम रिप्लाई करेगी। और आगे के लिए please don't forget to hit the bell icon, please subscribe to our channel. Thank you.